तो ये चोहां साब को बेड़ है वैसे तो तेज को बेड़ है लेकिन चोहां साब आज के मुख्रे अतिक्ती है सरकार के नमाइन्दे है तो हम इस रचना का चोहां साब की तरफ मुख्रे आओ हम सब आख बटाएं स्वच भारत अभियानमे गंद नहीं अब रहना चाहिए प्यारी इंदुस्ता आणमे आओ हम सब आख बटाएं स्वच भारत अभियानमे गंद नहीं अब रहना चाहिए प्यारे इंदुस्तान में क्या क्या है जंडर के सरकार के गर-गर में सोच ले घर-गर में हो सोच ले ये हम सब की मजबूरी है सुईताते सरकार फेद्मी क्यों ये बात दूरी है गर-गर में हो सोच ले ये हम सब की मजबूरी है सुईताते सरकार फेद्मी क्यों ये बात दूरी है और करणी ख्यास दरूरी है ना तो तंजागा रॉक्षान में गंद नहीं अब रहनाचे ये चाहरे इंदुस्तान में गोर क्या दूर में हमने डश्ट बीन से कूडा न्यारा फार बगाना ठीक नहीं गाम नगर भी स्वच्छ हो अपना नुम गंद फेलाना ठीक नहीं पीना खाना ठीक नहीं इस डिस्पोचल सामान भाई जो अब बड़िया गंद नहीं अब रहना चाहिए कारे इंदुस्तान में एक और गंद्धी करते हम जो हमारा तरम है उसमें यह गवन करते समय अपील करता है तम जहां में आवन के उपर जाता हम वहां पंद्धी उसे पील करता हूं के पंद्धी एक यह बात मत पया औरो यह सब कुछ इंगटा करके चलते पानी में डाल देगा यह बिलकुल गड़त बात है आज इसकी दुरूरत नहीं है आज जरूरत शोचने की है कि यह जिस पानी में हम डाल रहें यह पानी पहां जाएगा लोग भी उसको और पतेरी जग है रेद में डलवा देओ प्रेड जहां लगाएगा उसके नीचे डलवा देओ लेकिन यह मेरी अपीर है मेरी सोच है आपको ठीक लगें हमारे वरेश्ट राफ्रसाब बैठे हैं ताकि यह बता देगे कि उस जलमे मत कूडा डालो जो घर घर पीया जागा जलू आयू भी दूसीतो जया तो फिर कैसे जीया जागा उस जलमा मत कूडा डालो जो भर घर पीया जागा जलू आयू भी दूसीतो जया तो फिर कैसे जीया जागा शांस नहीं जब लिया जागा तो बड़ा चड़ो असमान में गंद नहीं आपड़ना चाहिए प्यारे आखरी में लिख्या है सुन्दर स्वच्छ बना के बारत उपवन सामें काना है सुख बीर शेंग नभी गाम पड़ों बद दुनिया मचने काना है सुन्दर स्वच्छ बना के बारत उपवन सामें काना है सुख बीर शेंग ने काम बढ़ा दुनिया में चमकाना है और बारत की सा बनाना है तो जो दिख अलग जहान में गंद नहीं अपरे नाचने काना है अब देन्जमाद मेरा समय बत्या हो झाल